जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 1 अक्टूबर और 2 अक्टूबर 2022 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, किस तरह के प्रभाव ग्रहों की स्थिति के कारण होंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में। तो आपकी शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, हर एक चीज के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। साथ में छोटा सा रिक्वेस्ट है कि हमारे दूसरे चैनल AapkiAstrologer को भी सब्सक्राइब करें। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और बनने वाले योग जान लेते हैं। 1 अक्टूबर शनिवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि यानी छठा नवरात्र है। ज्येष्ठ नक्षत्र रहेगा। आयुष्मान नाम का योग इस दिन बना हुआ है। चंद्रमा वृश्चिक राशि में है। इस दिन सूर्य कन्या राशि हस्त नक्षत्र में और साथ में रवि योग भी बनेगा इस दिन। अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक। 2 अक्टूबर का दिन शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है। मूल नक्षत्र रहेगा। सौभाग्य नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा राशि बदलकर गुरु की राशि धनु राशि में आ चुके हैं। सूर्य कन्या राशि हस्त नक्षत्र में है। इसके अलावा इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी रहेगा और अभिजीत मुहूर्त होगा सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर हम जानेंगे ये जो दो दिन है ये आपके लिए कैसे रहेंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है और एक और परिवर्तन 2 अक्टूबर के दिन होगा, जो कि बुध हैं और अपनी राशि कन्या राशि में विराजमान हैं। तो कन्या राशि में बुध 2 अक्टूबर को मार्गी हो जाएंगे, तो उसका भी फल आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए अब पहले 1 अक्टूबर के बारे में बात कर लेते हैं। 1 अक्टूबर का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। स्वास्थ्य के लिहाज से आज आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा स्वास्थ्य का। अगर पहले से कुछ परेशानी चल रही है तो ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता है। बाकी खाने पीने पर ध्यान दें और कुछ मौसम में बदलाव हैं उसकी वजह से भी कुछ दिक्कतें हो सकती हैं। अपनी भावनाओं को भी आपको नियंत्रण में रखने की आवश्यकता है और धन संपत्ति को लेकर बहुत अच्छा समय रहेगा। बीते दिनों में जितना धन आपने आज को बेहतर बनाने के लिए इन्वेस्टमेंट किया था उसका फायदा आपको मिलता हुआ दिखाई देगा, जिसे देखकर आपको बेहद खुशी होगी।
आज आपका ऊर्जा से भरपूर जिंदा दिल स्वभाव होगा, गर्म जोशी से व्यवहार होगा, जो आपके आसपास के लोगों को खुश कर देगा। यानी आपका होता है ना, एक ऑरा होता है व्यक्ति का, जब वो खुश होता है चाहे वो दुख होता है तो आसपास के लोगों को उसी तरह से प्रभावित करता है। तो आज बड़ी खुशी की लहर आपके मन में होगी और ये चीज़ें आपको सबको दिखाई देंगी और आपके आसपास का वातावरण भी खुशनुमा रहेगा। अपने प्रेमी के सामने थोड़ा सा आप खुलकर पेश आएं, क्योंकि आपका प्रेमी अपनी कुछ बातें आपके सामने शायद खुलकर नहीं रख पा रहा है, तो उसकी बातों को समझने की कोशिश ज़रूर करें। अगर आप शादीशुदा हैं तो और आपके बच्चे भी हैं तो आज वो आपसे शिकायत कर सकते हैं, उनकी शिकायत सुनने को भी आज तैयार रहें। बाकी ये दाम्पत्य जीवन के लिए समय जो है वो ठीक ठाक रहने वाला है। अपनी एकाग्रता को बढ़ाने की कोशिश ज़रूर करें, एकाग्र रहकर काम करेंगे तो उसका फ़ायदा आपको ज़रूर मिलेगा। अब वृश्चिक राशि के चंद्रमा है, द्वितीय भाव में चंद्रमा की स्थिति है, तो आज अपने कुछ कामों का आत्मनिरीक्षण भी आप कर सकते हैं, जो आपने फैसले लिए उनका आत्मनिरीक्षण कर सकते हैं। यात्रा पे जाने का योग भी बना हुआ है, किसी ना किसी आज यात्रा पर जा सकते हैं। क्या कह सकते हैं कि आप अपने लिए समय निकालेंगे और उस समय का कैसे आपको इस्तेमाल करना है ये आप खुद डिसाइड करेंगे। ऑफिस से छुट्टी लेने का मन भी हो सकता है कि काफ़ी अपने लिए वक्त निकालने के लिए, अपने अपनों के वक्त निकालने के लिए ऑफिस से दो तीन दिन की छुट्टी भी ले सकते हैं आप, जो आपके लिए शांतिपूर्ण रहेगी। और शाम को, सुबह को नौ बजे से ग्यारह बजे तक का समय आपके लिए बड़ा उत्तम रहने वाला है। सामाजिक जीवन के हर क्षेत्र में आप बड़ा अच्छा प्रदर्शन भी करते हुए दिख रहे हैं, चाहे आप अध्यापक हों या फिर आप किसी और क्षेत्र से जुड़े हों, एनजीओ के क्षेत्र से जुड़े हैं, कोई विख्यात व्यक्तित्व हो, तो आपके लिए आज का दिन बड़ा उत्तम होने वाला है। कई लोग आज आपकी तरफ देखेंगे, आपको उनमें एक लीडर दिखाई देगा। तो इस तरह की बातें भी हो सकती हैं कि लोग आपको राजनीतिक क्षेत्र में ले जाने की कोशिश करने लगे, तो आपको थोड़ा सा यहाँ भी अपनी आप को इम्प्रूव करना है अगर, तो ध्यान दे सकते हैं। बाकी अगर आपने किसी को उधार दे रखा है तो ये उधार आज आपको वापस मिल भी सकता है अगर आप कोशिश करेंगे तो। लेकिन इस दिन किसी को उधार आप ना दें, इस बात का भी ध्यान रखें, क्योंकि इस दिन दिया गया उधार पैसा आपको वापस मिलने में बड़ी परेशानी हो सकती है। अब 2 अक्टूबर की बात करेंगे। 2 अक्टूबर, एक तो योगों की मैं बात करूं तो बहुत अच्छे योग हैं। सौभाग्य नाम का योग है और सर्वार्थ सिद्धि नाम का योग भी है, जो इस दिन को महत्वपूर्ण बना रहा है। साथ में आपके बारहवें भाव में तीन ग्रह एक साथ बैठे हुए हैं, आपकी राशि के स्वामी बुध और सूर्य, जहां बुध आज 2 अक्टूबर के दिन मार्गी हो जाएंगे। अब मार्गी बुध का जो प्रभाव है वो भी आपको देखने को मिलेगा। धनु राशि के चंद्रमा होंगे, तृतीय भाव में चंद्रमा आपके भाई बहन के लिए बहुत अच्छे हैं। आपकी अपने भाई बहनों के साथ बॉन्डिंग बहुत अच्छी रहेगी, आपके अंदर एनर्जी भी होगी, फुल एनर्जी के साथ आप काम करेंगे।
और अपने करियर को आगे लेकर जाने के लिए आप कुछ कोशिशें कर सकते हैं, विदेश तक फैलाने की कोशिश कर सकते हैं। व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए आपके हो सकता है सिर पर एकदम फितूर सवार हो कि किस तरह आप अपने बिजनेस को आगे ले जाएं, किस तरह आप अपने बिजनेस पर ऐसे काम करें कि लोगों से आगे निकल पाएं। तो ये सारी चीजें आपके माइंड में चलती रहेंगी। खरीदारी करने के लिए अच्छा दिन है, किसी न किसी तरह की खरीदारी कर सकते हैं, वस्त्रों की खरीदारी कर सकते हैं और इस दिन की गई खरीदारी आपके लिए काफी लाभदायक रहेगी, कह सकते हैं बरकत करने वाली रहेगी। आज योग भी बना हुआ है खर्चे का। बारहवें भाव में तीन ग्रह बैठे हुए हैं और तीसरे भाव में जो चंद्रमा की स्थिति है वो आपके लिए शुभता भी लेकर आई है तृतीय भाव से। यहाँ यात्रा से भी लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप कामकाजी यात्रा करते हैं किसी तरह की तो वहां से भी लाभ बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कोई जो इस राशि के जातक कमीशन के क्षेत्र से जुड़े हैं, कोई कमीशन का आप काम करते हैं तो उनको आज अपने जो टारगेट है उसको पूरा करने का योग है, यानी आप अपने टारगेट को बड़ी आसानी से पूरा कर सकते हैं, कुछ ऐसा भी है। जमीन, मकान, वाहन, इन चीजों की खरीदारी करने के लिए भी आज का दिन अच्छा रहने वाला है। तो अभी नवरात्र भी चल रहे हैं, छठा नवरात्र और 2 अक्टूबर को सातवां नवरात्र है। तो इस दौरान माँ दुर्गा की उपासना भी करें और साथ में दुर्गा सप्तशती का पाठ आप कर सकते हैं तो ज़रूर करें, और दुर्गा चालीसा का पाठ तो नियमित रूप से करें जो आपके लिए उत्तम फलदायी रहेगा, बहुत ही उत्तम रहेगा। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।